नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको हमारे चैनल keshav electric पर। देखिए ये जो मोटर है 2 HP का और ये कंप्रेसर पे चलता है, जैसे कि हवा टंकी जो होता है उस पे लगा रहता है। तो इसमें दोस्तों पैरेलल कनेक्शन था, तो वही मैं आपको करके दिखाऊंगा इसमें दोस्तों, ठीक है। और series connection भी कैसे होता है वो भी मैं बताऊंगा, ठीक है दोस्तों। तो देखिए सभी कॉइल का दो दो सिरा, एक स्टार्टिंग सिरा और एक एंडिंग सिरा है दोस्तों, ठीक है। तो इस दोनों कॉइल जो है, मान लीजिए अपने तरफ जो है उस दोनों कॉइल का कनेक्शन सीरीज में होगा और उस साइड भी जो कनेक्शन है उसका भी सीरीज में होगा दोस्तों, तो ठीक है। तो इसमें पहले हम स्लीव ही लगा देते हैं और स्लीव लगाने के बाद जो है दोस्तों ये इसको माने कि 1 और 2 दोनों कॉइल को सीरीज में जोड़ेंगे, ठीक है दोस्तों। तो और इसके बाद जोड़ने के बाद जो है फिर उसको पैरेलल बनाया जाता है, यानी कि और जब इसमें 4 पोल का मोटर है इसीलिए इसमें, और अगर डबल पोल का मोटर रहता है तो उसमें अलग से कनेक्शन होता है दोस्तों। तो ये देखिए मैंने इसको स्लीव लगा दिया हूँ। अब इसको थोड़ा जला दूंगा, क्या कि इसका इंसुलेशन हटाना होता है दोस्तों। तो आप जला करके भी हटा सकते हैं या तो उसको घिस करके यानी कि ब्लेड उलेड से भी हटा सकते हैं, ठीक है दोस्तों। तो इसको हम जोड़ लेते हैं और फिर उसी प्रकार से अगला भी जोड़ के आपको दिखाते हैं। तो जैसे इस दोनों कॉइल को अटैच करेंगे उसी प्रकार से दोस्तों इसको भी अटैच करेंगे, आगे वाले को भी, ठीक है। और उसका भी ये दोनों सिरा जोड़ देंगे, यानी कि स्टार्टिंग टू स्टार्टिंग, यानी कि जो छोटा से छोटा दोनों को जोड़ेंगे। आप हमारे चैनल पे पहली बार आए हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करें, कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप कहां से देख रहे हैं। तो देखिए ये मैंने दोनों कॉइल को जोड़ दिया है। अब बचा मेरे पास 4 सिरा, यानी कि 4 वायर बचे हैं। तो ये दोनों अटैच है दोस्तों सीरीज में। और इस फर्स्ट कॉइल का जो आउटपुट निकला हुआ है ये दोनों हो गया, ठीक है दोस्तों। और इसका जो आउटपुट है अगले वाले को वो ये दोनों हो गया। तो अब जो है इसको दोस्तों पैरेलल करना है। अगर सीरीज में जो रहता है तो आप ऐसे जोड़ के पैरेलल कर सकते हैं, देखिए दोस्तों। और सीरीज में पैरेलल जो करना है तो देखिए इसको और इसको, इस दोनों को जोड़कर बाहर निकाल दीजिए, और या तो आमने सामने जोड़ के बाहर निकाल दीजिए दोस्तों, ठीक है। तो इसमें जो है दोस्तों हम आमने सामने जोड़कर, जिसके सामने जो है उसी को जोड़ करके बाहर निकालेंगे तो वो मेरा एक लीड हो जाएगा, और इस दोनों को जोड़ेंगे तो ये एक लीड हो जाएगा। देखिए इस दोनों को जोड़कर ऐसे निकाल देंगे तो एक लीड हो जाएगा, और इसको और इसको जोड़ेंगे दोस्तों तो ये दूसरा का लीड हो जाएगा। देखिए इस चैनल पे दोस्तों मोटर, पंखा, mixture, grinder, cutter, speaker, dynamo, इस सब का रिपेयरिंग का वीडियो आता रहता है। तो ये देखिए इसी प्रकार से हम इसको ज्वाइंट करके और आपको दिखाते हैं दोस्तों, ठीक है। क्या है कि सभी में स्लीव डाल देंगे और स्लीव भी लगा डालने के बाद जो है दोस्तों इसको जोड़ लेते हैं। इसके बाद फिर डायग्राम के मदद से भी मैं आप लोगों को समझा दूंगा कि इसमें कनेक्शन जो है कैसे कैसे हुआ है। देखिए इसमें ज़्यादा तार रहता है, इसीलिए आप लोगों को थोड़ा समझने में दिक्कत होगी, लेकिन आप कनेक्शन जो है इसका मैं डायग्राम की मदद से भी बता दूंगा। तो ये देख लीजिए, ये प्रैक्टिकल हो गया और थ्योरी भी मैं इसके लास्ट में बता दूंगा कि इसका क्या है, तो आप अच्छी तरह से समझ जाइएगा। इस कनेक्शन के लिए आपको दूसरे वीडियो को देखने की ज़रूरत नहीं है दोस्तों। तो ये देख लीजिए, मैं जिस प्रकार से बताया था वैसे मैं कर दिया हूँ। और इस पर दोस्तों सोल्डरिंग भी कर दिया हूँ, क्या कि series connection है तो थोड़ा हैवी लोड पड़ता रहता है इस पर, तो सोल्डरिंग ज़रूर कर दे। और इसमें जो है स्लीव डाल करके निकाल देंगे बाहर की ओर। और फिर आता है दोस्तों आप बारी स्टार्टिंग कॉइल की। तो स्टार्टिंग कॉइल जो है दोस्तों नॉर्मली जैसे उस मोटर सब में होता है उसी प्रकार से इसमें भी करना है। तो पहले जो है इसका स्लीविंग लगा देते हैं, 4 नंबर इस पर लग रहा है दोस्तों। क्या है कि हमने 2.5 mm से इसका मेन लीड निकाल दिया है। और इसमें जो है दोस्तों आप लोग वायर जो है ओरिजिनल ही यूज करें लीड के लिए, तो बेस्ट रहता है। देखिए स्लीविंग थोड़ा टाइट जा रहा है लेकिन लग गया। और फिर जो है दोस्तों स्टार्टिंग कॉइल का जो कनेक्शन है उसको देखिए मैं उसमें करके बता देता हूँ आप लोगों को। पहले इसमें जो है स्लीविंग इसमें डाल देते हैं। इसके बाद देखिए तो ये भी हो गया। और इसके बाद जो है दोस्तों इसको ऐसे सेपरेट कर देंगे। और फिर अब बारी आती है स्टार्टिंग कॉइल की, तो उसको अंदर से बाहर की ओर निकालेंगे। और उसका जो है कनेक्शन दोस्तों मैं बता देता हूँ, काहे कि वीडियो ऐसे बहुत लंबा हो जाएगा, काहे कि ऐसे मैं बताने लगूंगा। जैसे देख लीजिए starting coil main, running coil main था, तो इसलिए मैंने इसको पूरा फुल्ली दिखाया हूँ। और स्टार्टिंग कॉइल को मैं बता देता हूँ सिर्फ, उसके बाद आप कर सकते हैं, क्या कि हर एक मोटर में इसी प्रकार से होता है, स्टार्टिंग कॉइल सीरीज पर ही रहेगा दोस्तों, ठीक है। तो देखिए इसका 1 से 3 कनेक्शन होता है, माने कि इनर टू इनर और आउटर टू आउटर। तो आप इसी प्रकार से एक छोड़ के एक, एक छोड़ के एक कर सकते हैं। तो जैसे कि मैं ये सब बता रहा हूँ उसी प्रकार से ये होगा। तो देखिए, तो चलिए हम इसको कंप्लीट करके और अच्छी तरह से सबका ज्वाइंट वाइंट लगा करके आपको दिखाते हैं, ठीक है दोस्तों। तो आप कहाँ से वीडियो देख रहे हैं ये चीज़ कमेंट ज़रूर करें दोस्तों। तो देखिए हमने इसको बांध कर वार्निश भी कर दिया हूँ, तो इसका टेस्ट भी करना है। और इसको देख लीजिए, अब जो है दोस्तों इसका जो डायग्राम है वो किस प्रकार से है वो भी मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ। डायग्राम की मदद से भी समझ लीजिए थोड़ा। तो ये देख लीजिए, ये रनिंग कॉइल का 4 कॉइल हो गया, ठीक है। तो इसको जो कनेक्शन करना है दोस्तों, तो 2 कॉइल को सीरीज और फिर पैरेलल, तो इसका कनेक्शन ऐसे होता है। तो देख लीजिए इस दोनों कॉइल को हमको सीरीज करना है। तो मान लीजिए इसका अगर ये इनर वायर हो गया तो इसका इनर वायर इस तरफ होगा, तो इनर टू इनर हमने कनेक्शन कर दिया, या तो साधारण भाषा में है 1 से 3। और उस प्रकार से इसको भी जो दूसरे साइड है 2 कॉइल उसको भी ऐसे ही सीरीज कर देंगे दोस्तों, ठीक है। अब देखिए मेरा इसी प्रकार से 4 लीड बचेगा। तो 4 लीड में दोस्तों देखिए आमने सामने जोड़ कर वायर निकाल दीजिए, लीड मेन लीड का वायर, और series connection में है जो दोस्तों उसको जोड़ करके इसे ये लीड निकल जाता है, ठीक है। लेकिन यहाँ पैरेलल कनेक्शन है तो इसको जो है आमने सामने हम निकालेंगे दोस्तों।
तो एक लीड जो है सो इसको और इसको, और दूसरा लीड जो अंदर से अंदर उस दोनों को बनाएंगे। तो यहाँ से देख लीजिए, मैंने इसको ऐसे यहाँ लिया और बाहर कर दिया हूँ, और फिर ये जो है इसको इसी में अटैच करके बाहर निकालना, यानी कि आमने सामने दोनों को जोड़ करके बाहर निकालना है दोस्तों, ठीक है। और ये जो दोनों बच गया तो उसको भी जोड़ कर बाहर निकाल देना है। अगर इसका वाइंडिंग data जो आप देखना चाहते हैं तो उस वीडियो का लिंक जो है दोस्तों इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा, या तो आई बटन पे लगा दूंगा दोस्तों। तो ये R1 हो गया और ये R2 हो गया। और सीरीज कॉइल जो है उसका भी कनेक्शन देख लीजिए, यानी कि स्टार्टिंग कॉइल का series connection, ठीक है। क्या कि रनिंग में सिर्फ पैरेलल होता है दोस्तों, ये दिमाग में रखें। और स्टार्टिंग जो होता है वो सीरीज पर ही चलता है, क्या कि स्टार्टिंग में कॉइल कम होता है, यानी कि मोटर जितना कॉइल मोटर में लगेगा दोस्तों उसका तीसरा हिस्सा, यानी कि 100% में से मान लीजिए 30% ही दोस्तों स्टार्टिंग कॉइल भरा जाता है, बाकी बात 70% में रनिंग कॉइल भरा जाता है। तो स्टार्टिंग का ये भी देख लिए आप। तो वीडियो यदि अच्छा लगा हो तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और कमेंट करके ज़रूर बताएं कि आप यह वीडियो कहां से देख रहे हैं। धन्यवाद दोस्तों।